ऐसलामलेकुँम। आज बनाएंगे मुउभली की कत्लिया बहुती टेस्टी बनते हैं और इसी बनाना बहुत आसान है कि यहा पे मैं एक प्याला ली हूँ मुभली भरकर आप चाहिए जादा भी ले सकते हैं मैं थोड़ा ही बना रही हूँ तो यहां पे एक प्याला मुंफली को डाल दिये है प्लेट में और जो भी इसके अंदर थोड़े खराब जो मुंफली रहते है उसको निकाल लेंगे ने तो कतलिया में टेस्ट बिकार आएगा कड़वा थोड़ा हो जाएगा तो अब इसे भून लेते हैं तो फ्राइपेन में डाल दिये हैं और इसे भून लेंगे और जब इसमें चटकने की आवाज आए तो समझ जाए कि मुंफली भून गई है और यहां पे भून गई है मसल के छिलके को निकाल देंगे या फिर आप कोई भी कपड़ा ले और उसके अंदर डाल कर इसको मसल ले तो इसली निकल जाता है तो मैं यहां पे इस तरीके से हाथों से मसल मसल के छिलके को निकाल दोंगी यहां पे छिलके को निकाल लिए है और कुछ बच गया है जिसमे थोड़ा बहुत चल लाता है और अब इसे चान लेते हैं और इस तरीके से मैं इसके अंदर डाल रही हूँ चानने में और इसको इस तरीके से चान दूँगी और ताकि इसके कच्रे निकल दाएंगे और इसको एक बरतन में निकाल लेंगे अब और जो निचे दाने गिर गए हैं उसको भी इसके अंदर निकाल के रख देंगे और यहाँ पर मुंगफली के दाने को निकाल दी है इसके छिलके को तो अब इसे ग्राइंडर जार में डाल कर पीस लेना है थोड़ा थोड़ा चला कर ग्राइंडर जार में पीसना है एक साथ चलाते हुए नहीं पीशेंगे, थोड़ा थोड़ा रोक रोक के पीशना है, नहीं तो मॉंगफली ओइल चोड़ देगा, तो खराब होजेगा, तो यहां पर थोड़ा थोड़ा चलाते हुए पीश लिए है, और आप देख सकते हैं, इस तरही के से भर-भरा पीशना बारिक पीषता है, यहां पर मैं शक्कर ली हूँ, जितना मुंफली लीती हूँ, अपने टेस्ट के सबसे मिठा एड़्जस कर सकते हैं, और फिर जितना शक्कर ली हूँ, उससे थोड़ा सकम पाने डाले हूँ, ज्यादा कम नहीं, थोड़ा सकम पाने डाल देंगे, और इसम पीषते निलाची को यहां पर पीष ली हूँ, और इसको डाल देंगे फ्लेवर के लिए, और इसको कुछ देर के लिए पकने देंगे, जब चाशनी हलके चिप चिप हो जाए तो इसके अंदर डाल देंगे, मुंफली को जो पीष कर रखे थे, यहां पर चिप चिप हो और इसमें तेल या घी कोई की जरुवत नहीं रहती है क्योंकि एक खुद अपना चोड़ता है तो यहां पर इस तरीके से चलाते हुए जाएंगे जब तक यह थोड़ा बाइंडिंग फॉर्म में ना आ जाए medium to slow flame पे करेंगे इसको भुनेंगे इस तरीके से और आप देख सकते हैं यह binding form में आ गया है कैसे मालूम करें कि यह कतलिया बनाने के लिए तयार हो गया है तो थोड़ा सा एक बरतन में निकाल कर और इसको हातों से इस तरीके से गोल गोल करेंगे तो यह चिपकता नहीं है और पकानी की जरुवत नहीं है और गयस का फ्लेम बन कर देंगे और इसे एक बरतन में निकाल देंगे जिस बरतन में जमाना है तो यहां पर मैं एक ट्रेली हूँ और इसमें ऑईल लगा दी हूँ और इसमें अब डाल देंगे थोड़ा ही बेटर है तो आधी साइड में ही ऑईल ब dip funny RA UK कि बोगाई हूग만 इस तरीके से इसको सेट कर लेंगे कि यहां पि Seaぎ हर तरफ से कर लेंगे का और अबिसे थंडा कर लेंगे इसको फिरीज में डाल रही हूँ विरीज में 2stalा केली नीचे वाले हिससे में डाल दूंगी और फिर इस दो तीन घंटे बाद इसे कट कर लेंगे चाकू के हैद से अब कोई भी शेप में कट कर सकते हैं चौकोन या फिर कतलियों के शेप कोई भी शेप दे सकते हैं और यहां पर कट कर लिए हैं दोनों तरफ से इसका टेस्ट सेम काजु कतली का टेस्ट की तरह लगता है सेम वसी की तरह टेस्ट है इसका बहुत ही टेस्टी लगता है एक बाई जरूर बना कर ट्राय करें वीडियो चलाओ तो लाइक करें चैनल पर ने हो तो सब्सक्राइब कर लें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके के रैस्पिस के साथ